हेलो दोस्तों, आप लोगों का मेरा यूट्यूब चैनल डेटम इंजीनियरिंग में स्वागत है। मैं आज आप लोगों के सामने एक नया टॉपिक लाया हूँ, SF6 circuit breaker. SF6 circuit breaker होता क्या है, वो काम कैसे करता है और उसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, इसके बारे आज मैं बताने जा रहा हूँ। SF6 circuit breaker का ऑपरेशन हम लोग वैक्यूम Circuit Breaker की तरह ही करते हैं। दोनों में जो मेजर डिफरेंस है वो आर्क क्वेंचिंग मीडियम, यानी आर्क बुझाने के लिए जो हम लोग मीडियम यूज करते हैं वो दोनों में मेजर डिफरेंस है। हम लोग वैक्यूम Circuit Breaker में वैक्यूम यूज करते हैं और SF6 Circuit Breaker में SF6 gas use करते हैं। वैक्यूम Circuit Breaker सिर्फ इंटरप्टिंग मीडियम के रूप में यूज करते हैं, लेकिन SF6 gas हम लोग इंटरप्टिंग प्लस इंसुलेटिंग मीडियम के रूप में करते हैं। वैक्यूम Circuit Breaker का यूज हम लोग मीडियम वोल्टेज ऑपरेशन में करते हैं, जैसे कि 11 K V to 38 K V, और SF6 Circuit Breaker का यूज हम लोग हाई वोल्टेज एप्लीकेशन में यूज करते हैं, जैसे कि 35 K V to 800 K V. SF6 Circuit Breaker के बारे डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों को SF6 gas के बारे बताना चाहता हूँ। SF6 gas होता क्या है। सबसे पहले मैं SF6 का फुल फॉर्म बताना चाहता हूँ। SF6 का फुल फॉर्म है सल्फर हेक्साफ्लोराइड। यह एक inorganic, colourless, odourless, non flammable, non toxic and बहुत ही अच्छा इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर है। यह गैस इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और फ्री इलेक्ट्रॉन्स को एब्जॉर्ब करने की क्षमता रखता है। इसका डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज़ और आर्क क्वेंचिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ही अच्छा होता है, यानी आर्क बुझाने का जो प्रॉपर्टीज़ होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। अब मैं आप लोगों को SF6 Circuit Breaker के वर्किंग के बारे में बताने जा रहा हूँ। SF6 Circuit Breaker आखिर काम कैसे करता है। जैसे कि हम लोग जानते हैं, जब हम लोग मूवेबल कॉन्टैक्ट और फिक्स कॉन्टैक्ट को कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करते हैं उस टाइम आर्क प्रोड्यूस होता है। और SF6 Circuit Breaker का यूज मेनली हम लोग HIGH VOLTAGE OPERATION में करते हैं, जैसे कि 35 K V to 800 K V। जब हम लोग मूवेबल कॉन्टैक्ट और फिक्स कॉन्टैक्ट को कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करते हैं उस टाइम आर्क प्रोड्यूस होता है और सेम टाइम गैस ब्लास्ट होता है, जिससे SF6 gas release होता है और वो आर्क SF6 gas के बीचों बीच फंस जाता है। SF6 gas उसके टेम्परेचर को कम करता है और उसको ठंडा करता है, साथ ही साथ उसमें मौजूद फ्री इलेक्ट्रॉन्स को एब्जॉर्ब करता है और वो आर्क को बुझा देता है। साथ ही साथ SF6 gas एक इंसुलेटिंग लेयर को बनाता है।
हम लोग जानते हैं जितना अधिक वोल्टेज का सर्किट होगा उसका ऑपरेशन उतना ही डेंजर होता है, इसलिए हम लोग SF6 gas को प्रीफर करते हैं, यानी SF6 gas के Circuit Breaker को प्रीफर करते हैं, क्योंकि वो एक इंसुलेटिंग लेयर भी बनाता है, यानी ये इंटरप्टिंग मीडियम और इंसुलेटिंग मीडियम दोनों का काम करता है। इसलिए हम लोग SF6 Circuit Breaker को प्रीफर करते हैं। HIGH VOLTAGE OPERATION में हम लोग SF6 Circuit Breaker को प्रीफर करते हैं। SF6 Circuit Breaker का यूज हम लोग सेफ्टी डिवाइस के रूप में भी करते हैं। इसमें प्रोटेक्शन रिले, शंट कॉयल लगा होता है और इसका कनेक्शन हम लोग externally earth fault over current relay से भी करते हैं। जैसे कि सर्किट में किसी प्रकार का फॉल्ट होता है, अर्थ फॉल्ट, शॉर्ट सर्किट या फिर ओवर करेंट, तो उस केस में ये फॉल्ट को डिटेक्ट करता है और Circuit Breaker को ट्रिप कर देता है, जिससे हमारा सर्किट ब्रेक हो जाता है। इस प्रकार ये सेफ्टी डिवाइस का भी काम करता है। SF6 Circuit Breaker के कुछ एडवांटेजेस भी हैं, जैसे कि इसका यूज हम लोग interrupting medium and insulating medium दोनों के रूप में करते हैं। इसका डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज़ और आर्क क्वेंचिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ही अच्छा होता है। ये लाइट वेट का होता है। इसका मेंटेनेंस कम करना पड़ता है, यानी इसका मेंटेनेंस ज़्यादा नहीं करना पड़ता है। ये फायर हज़ार्ड नहीं होता है, नॉन फ्लेमेबल होता है और इसका ऑपरेशन बहुत ही ईजी होता है। SF6 Circuit Breaker के कुछ DISADVANTAGE भी हैं, जैसे कि ये एयर से हैवी होता है। इसको जहां हम लोग इंस्टॉल करते हैं, यदि वहां पर SF6 gas leak करता है तो उस एरिया में फैल जाता है, जिससे ऑपरेटिंग पर्सन को सांस लेने में दिक्कत होती है। इसका ट्रांसपोर्टेशन हमें स्पेशल तरीके से करना होता है। गैस के क्वालिटी को मेंटेन रखने के लिए हमें स्पेशल मेंटेनेंस करना होता है। इस प्रकार ये सारे इसके DISADVANTAGE हैं।
हेलो दोस्तों, मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.